जय हिंद दोस्तों, मैं अनुराग और आशा करता हूँ आप भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि Windows 7 जो कि मेरी तरह शायद आपका भी फेवरेट ऑपरेटिंग सिस्टम रहा होगा, Windows 7 को हम 2024 में किस तरह से यूज़ करें ताकि हम सिक्योर भी रहें और सेफ भी रहें और अपना काम भी प्रॉपरली कर पाएँ। तो चलिए चलते हैं दोस्तों। सबसे पहले विंडोज़ के बारे में आई थिंक ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप सभी जानते हैं। बाकी Windows 7 जो है 2009 में इनॉग्रेट हुआ था और इसकी सपोर्ट माइक्रोसॉफ्ट ने 2020 में बंद कर दी थी। तो उसके बाद से लगभग तीन साल पूरे हो चुके हैं उसको मतलब अपडेट हुए बिना, और उसकी माइक्रोसॉफ्ट ने कोई अपडेट वगैरह रिलीज़ नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि जब भी आप Windows 7 इंस्टॉल करें, अगर आप यूज़ करना चाहते हैं, आपका कंप्यूटर सपोर्ट करता है, तो आप क्या करें, सबसे पहले इसके विंडोज़ इसमें जाके इसको फुली अपडेट करें। फुली अपडेट करने यहाँ पे जैसे इसमें सेटिंग में आप चेक करेंगे, मैंने इसकी वीडियो भी बनाई हुई है बहुत अच्छी, आप चेक कर सकते हैं। मैं इसका आई बटन में भी ऊपर लिंक भी दे दूंगा, आप वो चेक कर लीजिएगा। स्टेप बाय स्टेप उसमें डाउनलोड करने के ऑप्शन है। अब कुछ काफ़ी सारी अपडेट्स आप ऑफलाइन डाउनलोड कर सकते हैं और जिस तरह से सीक्वेंस में बताया उसी तरह से आप इंस्टॉल करेंगे तो इंस्टॉल भी हो जाएगी। और उसके बाद जब वो लास्ट हो जाती है रोल अप पैक के बाद आप उसको विंडोज़ को यहाँ से चेक फॉर अपडेट करके करेंगे, अपडेट्स हैं वो आपकी डाउनलोड होकर इंस्टॉल हो जाएंगी। तो देखिए इस तरह से कर सकते हैं। जैसे मैंने ये भी दो दिन पहले इंस्टॉल किया है और ये सारी अपडेट्स मैंने उसमें कर ली हैं। तो इस तरह से आप भी कर सकते हैं। लेकिन ये जो सॉफ्टवेयर है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये काफ़ी स्टेबल ऑपरेटिंग सिस्टम माना गया है विंडो ऑपरेट माइक्रोसॉफ्ट का। तो इसको काफ़ी काफ़ी लंबे समय तक यूज़ हुआ है और अभी भी लोग जिनके कंप्यूटर पे ये सपोर्ट करता है या उनको कोई स्पेशल किसी सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट नहीं होती इसके अलावा, जिनके जिनका काम इस पे चल सकता है, तो वो कोशिश करते हैं लोग इसी पे चल करें, क्योंकि Windows 10 जो है थोड़ा सा हैवी भी हो जाता है और यूज़ करने में भी थोड़ा सा अभी कम फैमिलियर नहीं हुए हैं लोग, तो इस तरह से उसमें चल जाती हैं चीज़ें। तो इसमें क्या है, इसके अलावा दोस्तों ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है इसमें आप सभी तरह के सॉफ्टवेयर्स और जो आपके कंपेटेबल है वो आप यूज़ कर पाते हैं। तो इसकी ऐप कंपेटेबिलिटी जो है वो बहुत अच्छी है Windows 10 के मुकाबले। और दोस्तों इसको जैसे आप यूज़ करते हैं तो अगर आप क्रोम ब्राउज़र यूज़ करते हैं तो वो क्योंकि उस पर भी मैं गूगल ने इसकी सपोर्ट बंद कर दिया तो वो भी ज़्यादा अपडेट नहीं हो पाता। और वन लेटेस्ट जो लास्ट जो सपोर्ट है इसका वो है वर्जन 109, उसके बाद ये अपडेट नहीं होता है। हालांकि अब 123 या 124 भी आ चुका है। तो इस तरह से आप इसको आ, मतलब आप इसको इसमें ना यूज़ करें क्रोम को, और उसकी जगह आप यूज़ करें फायरफॉक्स, जो कि अभी भी इसकी सपोर्ट वगैरह दे रहा है इसमें। तो ये अभी भी अपडेट हो जाता है, तो आप इसको यूज़ करें, डेफिनेटली ज़्यादा फ़र्क नहीं है किसी उसमें, सारे ही ब्राउज़र आप सिक्योरिटी के साथ यूज़ करेंगे तो सभी अच्छे ब्राउज़र्स हैं। और दोस्तों इसके अलावा अगर आपको लगता है कि आप जो ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हैं इसमें कुछ फाइलें आपको डाउनलोड करनी पड़ती हैं या आपको कुछ वैसा लगता है कि भाई सिस्टम सिक्योर रहे, तो आप वर्चुअल बॉक्स वर्चुअल बॉक्स या वी एम वेयर जो वर्चुअल मशीन्स वगैरह बनाते हैं जिसमें Windows 10 की आप Windows 7 की या किसी की भी एक वर्चुअल मशीन बनाकर यूज़ कर सकते हैं। उसका फ़ायदा ये होता है कि अगर इन केस कोई वायरस आ जाता है तो आपको केवल अपनी वर्चुअल मशीन ही कॉपी करके डेटा रिमूव करनी होगी, आपको विंडोज़ या सिस्टम दोबारा से रीस्टोर या फॉर्मेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप ये यूज़ कर सकते हैं। इसमें एक इसके अलावा एक वर्चुअल बॉक्स भी आता है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं डाउनलोड करके। तो इस तरह से आप इनको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा आप जो है अपने कंप्यूटर का बैकअप रेगुलर लेते रहें। बैकअप रेगुलर लेने से आपके पास जो डेटा है वो सारा आपके पास रहेगा, तो आपको फॉर्मेट करने में भी दिक्कत नहीं होगी, आप यहाँ से कर सकते हैं। मैं भी आने वाले दिनों में एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें कि आप बैकअप तो ले ही पाएंगे, पूरे पूरे के पूरे ड्राइव का आप बैकअप लेके रख सकते हैं। इन केस आपका विंडोज़ सिस्टम इंस्टॉल्ड है, पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल है विद सॉफ्टवेयर एंड एवरीथिंग, उसका आप बैकअप लेके रख सकते हैं। इन केस कभी भी कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप उसको सीधा रीस्टोर कर दें और वो आपको फिर दोबारा से पहले की तरह Windows installed with software and everything completely install मिल जाएगा। तो बहुत अच्छी चीज़ है। और एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें कि आप ऑपरेटिंग सिस्टम को भी लॉक कर सकते हैं, मतलब रीड ओनली कर सकते हैं कि आपका सी ड्राइव में कोई भी चेंज नहीं होगा। और जैसे ही आप कुछ इंस्टॉल करते हैं, कुछ अपडेट करते हैं, आप रीस्टार्ट करते ही सिस्टम फिर दोबारा से उसी स्टेट में पहुंच जाएगा, मतलब लॉक हो जाएगा एक तरह से आपका, और कोई वायरस नहीं आएगा आपके सिस्टम पे, कुछ भी नहीं आएगा। तो इस तरह से भी आप यूज़ कर सकते हैं उसको। इसमें दोस्तों इसके अलावा आप इसको सिक्योर करने के लिए आप इसमें एंटीवायरस कोई परचेज करके यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैकेफी हो गया, नॉर्टन हो गया और कैस्परस्की हो गया, टोटल सिक्योरिटी हो गया, क्विक हील का, क्विक हील का टोटल सिक्योरिटी काफ़ी अच्छा एंटीवायरस है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी दोस्तों इसको Windows 7 को आज के समय में यूज़ करना बिल्कुल भी सेफ नहीं है। अगर आप गेम वेम खेलना चाहते हैं और आपका उसमें मतलब सपोर्ट मिल रहा है, मतलब सपोर्ट इन द सेंस कि भाई आप जो सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं वो आपके चल पा रहे हैं उसमें और आपका काम चल जाता है, तो आप भले ही यूज़ कर लें। और इसके अलावा जो जनरल पर्पज़ के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसमें एक वीपीएन आप, आप ब्राउज़र पे अपने वीपीएन ऐड कर सकते हैं। उसको ऐड करने से होता है कि आपका जो कनेक्शन बनता है किसी भी वेबसाइट के साथ वो सिक्योर होता है। थोड़ा सा आपको स्पीड में लग सकता है इशू, लेकिन सिस्टम आपका सिक्योर रहेगा। वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क के थ्रू वो आपको साइट से कनेक्ट करेगा और आपको उसी तरह से यूज़ करने देगा, तो वो आपको वायरस के चांस उसमें कम हो जाएंगे। दोस्तों विंडोज़ अपडेट करने के बाद भी आपका सिस्टम सिक्योर नहीं, क्योंकि फुल अपडेट के बाद भी वो 2020 तक के स्टैंडर्ड पर ही पहुंचेगा। 2-3 साल में बीच का जो गैप आ जाता है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है।
इसमें किसी भी आप Windows 7 में आप किसी भी वेबसाइट पर जैसे ओपन करके और उसमें कोई अपनी पर्सनल डिटेल वगैरह डालते हैं या ऑनलाइन पेमेंट करने की कोशिश करते हैं तो वो तो बिल्कुल भी ना करें। Windows 7 की दोस्तों अपडेट हुए काफ़ी लंबा टाइम हो चुका है, तीन साल हो चुके हैं। तो जो दूसरे जो हैकर्स होते हैं या एक्सप्लॉइट वगैरह यूज़ करते हैं लोग, वो बहुत ही ज़्यादा अपडेटेड सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं। और होता क्या है कि जैसे Windows 7 उनको पता अगर डिटेक्ट करते हैं और उनको पता चल जाता है Windows 7 उस सिस्टम पे इंस्टॉल्ड है, तो उनको ये चीज़ का पहले से ही पता रहता है कि Windows 7 है, फुली अपडेट होगा, तब भी उसमें ये बग्स ज़रूर होंगे, ये क्लोज नहीं हुए होंगे और वो उसको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करते हैं। तो Windows 7 देखते ही समझ जाएंगे वो कि ये वाले बग्स तो उसमें ज़रूर होंगे और उसको हम एक्सप्लॉइट कर सकते हैं, क्योंकि समय के साथ वल्नरेबिलिटीज़ डेवलप होती चली जाती हैं। जो हैकर्स होते हैं वो दोस्तों बहुत सारे सॉफ्टवेयर इस तरह के होते हैं जिनको यूज़ करते हैं, जैसे एनमैप हो गया, नीसस, वायरशार्क, बर्प सूट, कीलॉगर और मेटास्प्लॉइट। ये इस तरह के सारे प्रोग्राम्स हैं जो कि सिस्टम को कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए यूज़ होते हैं और ये जो कि ये डेली बेसिस पर अपडेट होते हैं, तो ये बिल्कुल भी यूज़ ना करें पेमेंट वगैरह के लिए। तो इस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं, सिक्योरली आप यूज़ करना चाहते हैं तो। दोस्तों कई बार ड्राइवर्स की कंपैटिबिलिटी नहीं हो पाती, आप Windows 7 इंस्टॉल करेंगे पुराने सिस्टम पे तो वो इंस्टॉल करने में दिक्कत आती है और इंस्टॉल कर भी देते हैं किसी तरह से आप, तो उसमें ड्राइवर्स का इशू बहुत ज़्यादा आएगा। कुछ कभी ड्राइवर का इशू आएगा, कभी सॉफ्टवेयर कंपैटिबिलिटी का इशू आएगा। तो विंडोज़ Windows 7 जो होता है वो स्टेबिलिटी के साथ आपका काम कर पाए तो उसमें कस्टमाइज ओएस वगैरह ना यूज़ करें। उनमें काफ़ी सारे वायरसेस होते हैं, कई बार एडवेयर होते हैं, कई बार स्पाईवेयर होते हैं, तो वो बिल्कुल यूज़ ना करें। कस्टमाइज आईएसओ कि भाई आपने कस्टमाइज आईएसओ है और वो यूज़ कर ली कि भाई इसमें सारे मेरे प्रोग्राम चल जाएंगे, लेकिन वो बाद में उल्टा ही हो जाता है और उसमें वायरसेस और एडवेयर डिटेक्ट होने शुरू हो जाते हैं बहुत ज़्यादा। तो इसको ब्राउज़र में जैसे आप इंटरनेट यूज़ करते हैं तो उस समय इसमें कोई भी सस्पिशियस या कोई वैसी साइट ना खोलें जिससे कि वायरसेस आने का चांस रहे। अगर आप यूज़ करते हैं तो उसमें आप वर्चुअल बॉक्स वगैरह में यूज़ कर सकते हैं या वीएमवेयर में यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारे इश्यूज हैं दोस्तों, आप यूज़ करना चाहते हो यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा अलर्ट होकर यूज़ करें, कोई सस्पिशियस साइट इसमें ना खोलें, तो उससे आप आराम से यूज़ करते रह सकते हैं विंडोज़ को। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कमेंट एंड लाइक करें और मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।